ऑलराइट गाइस, तो यहां पे आप मेरी लाइव ट्रेड भी देख सकते हो और मेरी जो है ट्रेड हिस्ट्री भी देख सकते हो, और यहां पे आप मेरा अकाउंट बैलेंस चेक कर सकते हो, और यहां पे आप देख सकते हो मेरी लीडर बोर्ड पे पोजीशन। और ये सब कुछ मैं कर रहा हूं जो मेरे पास Quotex के पांच सीक्रेट हैं उनकी हेल्प से, क्योंकि वो जो सीक्रेट्स हैं वो इंडिया के अंदर तो छोड़ो, फॉरेन के अंदर भी किसी को नहीं पता है, और अगर किसी को पता भी होंगे तो वो आपको नहीं बताएगा। बट आप टेंशन मत लो, आपका भाई आपको वो पांचों के पांचों सीक्रेट्स बहुत ही अच्छे से बताएगा। बस आपको वीडियो छोड़ के नहीं जाना है, हर एक जो है पॉइंट को अच्छे से देखना और पांचों के पांचों सीक्रेट्स को सीख के जाना है, क्योंकि अगर आप उनमें से एक भी सीक्रेट को मिस करते हो तो शायद आप प्रॉफिट नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो हर एक सीक्रेट एक दूसरे से कंबाइन है। और अगर आप उनको अच्छे से लर्न कर लेते हो, इस वीडियो को पूरा देख लेते हो, तो शायद आप कभी market में लॉस करोगे ही नहीं। शायद नहीं, आप 110% इस Quotex के market में कभी लॉस करोगे ही नहीं। आपने जितने भी लॉसेस किए हैं आज तक, वो सारे के सारे प्रॉफिट में कन्वर्ट होने वाले हैं आप, ठीक है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं अपने पहले सीक्रेट से कि वो Quotex का पहला कौन सा डार्क सीक्रेट है जो कि आपको नहीं पता है, बट मैं आपके सामने अभी रिवील करूंगा तो आप शॉक हो जाओगे कि भाई ऐसा भी होता है। उससे पहले मैं बता दूं कि ये रहा मेरा Telegram चैनल, और यहां पे मैं अपने मेंबर्स को डेली प्रॉफिट करवाता हूं, उन्हें कंपाउंडिंग भी करवाता हूं और उन्हें जो है शॉर्ट शॉर्ट भी प्रोवाइड करवाता हूं। यहां पे आप मेरे मेंबर्स के फीडबैक्स भी चेक कर सकते हो कि वो मेरे साथ प्रॉफिट करने के बाद मुझे कैसे फीडबैक्स देखते देते हैं। तो अगर आप भी मेरे टेलीग्राम मेंबर बनना चाहते हो और मेरे साथ प्रॉफिट करना चाहते हो, मेरी ट्रेड्स को कॉपी करना चाहते हो, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको जो है मेरे टेलीग्राम चैनल का, तो आप वहां से मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं और मैं आपको बताता हूं कि Quotex की वो कौन से पांच सीक्रेट्स हैं जिनकी हेल्प से आप अपनी लाइफ को चेंज कर लोगे, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले किसी भी पेयर पे चलते हैं और मैं पहला जो मेरा सीक्रेट है वो है गैप अप और गैप डाउन का। आपको गैप अप और गैप डाउन से ही पता चल जाएगा कि नेक्स्ट candle कहां बनने वाली है, किधर को जाने वाली है, सब कुछ पता चल जाएगा। तो मेरा पहला सीक्रेट आप देखना, इसके बाद मैं दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा सारे सीक्रेट्स बताऊंगा, लेकिन आपको पहले सीक्रेट में ही पता चल जाएगा कि ये जो है मैं सीक्रेट्स बताने वाला हूं ये कितने ज्यादा पावरफुल है। तो पहला मेरा सीक्रेट है वो है गैप अप और गैप डाउन से, ठीक है। तो चलिए यहां पे हम पहले तो देख लेते हैं market में कि गैप अप और गैप डाउन कहां पे हुआ है, वहीं पे हम जो है आपको मैं बताऊंगा। अगर मुझे ट्रेड्स मिलती है उसमें तो मैं आपको ट्रेड भी करके बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप जो है गैप अप देख पा रहे होंगे। गैप अप का मतलब होता है कि कैंडल्स जो है लगातार लगातार बनने जा रही थी, लेकिन उनके बीच में अचानक से आपने कभी देखा होगा ये गैप आ जाता है, ये गैप ये गैप होता है जो कि आपको बताएगा कि नेक्स्ट candle कौन सी बनने वाली है, ठीक है। ये सिर्फ मैंने अभी आपको एक ही पेयर में बताया, ये मैं आपको हर एक पेयर में बता सकता हूं कि नेक्स्ट candle कौन सी बनने वाली है। हम इस गैप अप और गैप डाउन से ही पहचान सकते हैं, ठीक है।
इस गैप अप का मतलब क्या होता है, आपको जब भी जिस डायरेक्शन में भी गैप अप दिखाई देता है आपको उसी डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस करनी है। जैसे मान लीजिए यहां पे आपको ये गैप अप हुआ, तुरंत आपने देख लिया कि ये गैप अप हुआ है, आपको यहां पे कॉइल डायरेक्शन के लिए ट्रेड प्लेस कर देनी है। बट यहां पे आपको एक चीज याद रखनी है, वो ये कि जब आप इस पे ट्रेड प्लेस करो तो आप याद रखना यहां पे कोई एसएनआर लेवल तो नहीं है, और यहां पे कोई भी एसएनआर लेवल नहीं था। मैं आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेके बता देता हूं कि यहां पे कोई भी एसएनआर लेवल नहीं था, एसएनआर लेवल था यहां पे। एसएनआर मतलब कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो हम यहां तक बेझिझक होके इस गैप अप पे ट्रेड कर सकते थे, सेम डायरेक्शन के लिए जिस डायरेक्शन में गैप अप हुआ है उस डायरेक्शन में ट्रेड कर सकते थे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अगर गैप डाउन हुआ है तो किस डायरेक्शन में करना है। गैप डाउन का मतलब होता है कि candle का लाल बनना, रेड बनना, ठीक है। और उसके लिए मैं आपको बेस्ट एग्जांपल दूंगा अभी थोड़े से, आ, मुझे पहले खुद को मिल जाने दो अपॉर्चुनिटी, ताकि मैं आपको बता पाऊं। ओके, लाइक किसी और पेयर में चलते हैं। ओके ओके, यहां पे हमारे पास सबसे बेस्ट एग्जांपल है गैप डाउन का। यहां पे आप देख रहे होंगे गैप डाउन हुआ है, यहां पे कैंडल्स ने जो है आ, अपने बीच में गैप डाउन दिया है, मतलब गैप गैप है इनके बीच में। ये candle देखिए, पहले तो रेगुलर रेगुलर बोल रहा हूं सॉरी, जो है लगातार एक एक साथ जहां से क्लोजिंग होती है वहीं से नेक्स्ट candle की ओपनिंग होती है। जैसे इस candle की यहां पे क्लोजिंग हुई, इसकी भी ओपनिंग यहां से हुई, बट इसके साथ ऐसा नहीं हुआ, इसकी क्लोजिंग यहां हुई बट इस candle की ओपनिंग यहां हुई, इन दोनों में इतना जो है गैप आ गया। अब गैप के, किस साइड था, नीचे साइड था, तो हमें जो है यहां पे रेड candle मतलब इस वाली candle पे ट्रेड कर देना था। लेकिन सेम चीज आपको भी यहां याद रखनी है कि नीचे कोई एसएनआर लेवल तो नहीं है, एसएनआर लेवल यहां था, तो आप यहां तक, आपको हॉरिजॉन्टल लाइन एक में लेके बता देता हूं, आप यहां तक बेझिझक होके जो है ट्रेड कर सकते थे, यहां तक, यहां तक आप बेझिझक होकर ट्रेड कर सकते थे। यहां पे अगर कहीं भी आपको गैप डाउन होने देखने के लिए मिलता और हमें यहां पे गैप डाउन देखने के लिए मिला था, तो आप यहां पे इस candle पे ट्रेड कर सकते थे और आप ये ट्रेड विन कर सकते थे, ठीक है। तो ये था मेरा पहला सीक्रेट जो मैंने आपके सामने रिवील किया Quotex का, जो पहला सीक्रेट था वो मैंने आपके सामने रिवील किया। और ये सारे ही सारे, सारे के सारे बाइनरी, Binary trading के प्लेटफॉर्म से अप्लाई होता है, तो आप जाके ट्राई कर सकते हो। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट जो मेरा सीक्रेट है जो कि किसी को नहीं पता है, इसे भी ध्यान से सुनना और पूरा सुनना क्योंकि ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। ओके, चलिए तो हम नेक्स्ट सीक्रेट की तरफ बढ़ते हैं। उसके लिए हम किसी और पेयर पे चलते हैं और ये हमारा जो सीक्रेट है वो पूरा का पूरा डॉजी candle से जुड़ा हुआ है। और आपको एक और बात बता दूं कि अगर आप इस वीडियो पे बेस्ट कमेंट करते हो, क्योंकि जो भी बेस्ट कमेंट्स रहते हैं मैं उनको टेन टेन डॉलर का गिव अवे करता हूं, तो अगर आप बेस्ट कमेंट करते हो तो आप भी टेन डॉलर के गिव अवे में पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो आप कोशिश करना कि आपका कमेंट सबसे बेस्ट हो, ठीक है। ओके, तो हमारा नेक्स्ट सीक्रेट था जो कि दूसरा सीक्रेट है वो है डॉजी candle के ऊपर। हमें market में डॉजी candle ढूंढनी है। डॉजी candle का मतलब होता है विक्स और बॉडी का साइज सेम होना।
विक्स और बॉडी का साइज सेम होना, यानी कि ये candle, ये यहां पे आप देख पा रहे होगे इस candle की विक्स और बॉडी दोनों की दोनों सेम है। अब आप देखोगे इसके पीछे कोई एसएनआर लेवल तो नहीं है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तो नहीं है। तो अब जिस डायरेक्शन में market जा रहा था हमने पीछे देख लिया कोई भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस नहीं है। हमें दूसरा एग्जांपल भी अच्छा हुआ यही मिल गया। हमें पीछे देख लिया हमने कोई भी एसएनआर लेवल नहीं है और हम आप हमें यहाँ पे एक डॉजी candle देखने के लिए मिली जिसकी बॉडी और विक सेम साइज की थी। हमें क्या करना है, सेम डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में market जा रहा था उसी डायरेक्शन में इस candle पे ट्रेड प्लेस कर देनी थी। तो कैसा लगा आपको हमारा ये सीक्रेट, मेरा ये सीक्रेट? तो इस सीक्रेट के लिए एक लाइक तो बनता है मेरी जान, एक लाइक तो करो प्लीज। और भी पेयर पे बता देता हूं मैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी पेयर पे हमें देखने के लिए मिला हो, मैं आपको ये सीक्रेट और भी पेयर्स पे बता सकता हूं कि market जिस ट्रेंड में जाएगा। हाँ याद रहे यहां पे भी आपको डॉजी दिखाई दे रही है, बट market जो है अप ट्रेंड में है, मतलब कि हमें ग्रीन डॉजी चाहिए ना कि रेड डॉजी चाहिए। तो यहां पे हमें ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। तो यहां पे ये चीज याद रखना कि जिस कलर की डॉजी बनी है वो जिस कलर का ट्रेंड चल रहा है उसी कलर की डॉजी बननी चाहिए आ, और किसी कलर की डॉजी नहीं बननी चाहिए, वरना आप फेल हो सकते हो। यहां पे आपके लिए एक और एग्जांपल मुझे दिखाई दिया, यहां पे आप देख सकते हो ये डॉजी candle है और हमारे पास जो है अप ट्रेंड का market था और हम इस डॉजी के बाद इस वाली ग्रीन candle पे ट्रेड कर सकते थे। तो आपको कैसा लगा मेरा ये दूसरा वाला सीक्रेट जो कि market में 100% वर्क करता है? अभी रुक जाओ मेरी जान, तीन सीक्रेट्स और ऐसे हैं जो आपकी आंखें खुली की खुली रख देंगे। आप ये सोचोगे कि मुझे अभी तक ये सीक्रेट्स पता क्यों नहीं थे, ठीक है। तो चलिए तीसरा सीक्रेट मेरा जो है वो डिपेंड करता है कैंडल्स के वॉल्यूम पे। कैंडल्स का वॉल्यूम का मतलब होता है कि candle कितनी बड़ी है, ठीक है। आप देखोगे कि candle जितनी बड़ी होगी, और ये वाला जो सीक्रेट मैं थर्ड वाला सीक्रेट आपको बता रहा हूं, ये सिर्फ और सिर्फ Otc market के अंदर वर्क करेगा। तो याद रखना कि यहां पे ओटीसी का पेयर हो, जो भी पेयर है वो ओटीसी का पेयर हो, ठीक है, ओटीसी का पेयर हो। तो ये जो, जिस, जो मैं थर्ड सीक्रेट बता रहा हूं जो कि candle के वॉल्यूम पे आप ट्रेड करोगे जिस, जिस सीक्रेट के थ्रू, वो याद रखना कि सिर्फ और सिर्फ Otc market में वर्क करेगा, आपको बार बार बता रहा हूं, ओके। तो ये वर्क कैसे करता है, पहले तो आपको एक ट्रेंडी market देख लेना है, ट्रेंडी market देख लेना है और ट्रेंडी market में ये देख लेना है कि कहां पे बड़ी कैंडल्स बन रही हैं, और ये बड़ी candle सिर्फ और सिर्फ Otc market में बननी चाहिए। अब ये बड़ी candle तो बहुत सारी बनी है, लेकिन आपको कहां फेल हो जाओगे, आप कहां गलत ट्रेड प्लेस कर दोगे, उसका भी सॉल्यूशन है मेरे पास, तो वीडियो को स्किप मत करना, ओके। तो यहां पे आप देख पाओगे ये बड़ी candle बनी थी, हम इसके बाद इस वाली candle पे ट्रेड कर सकते थे। इसका वॉल्यूम हाई था इस वाली candle का, इस वाली candle का, इस वाली candle का। आप मेरा कर्सर पे ध्यान दोगे तो इस वाली candle का जो है वॉल्यूम हाई था, तो हम इस वाली candle पे ट्रेड कर सकते थे। यहां पे आप देखोगे तो इस वाली candle का वॉल्यूम हाई था, तो हम इस वाली candle पे ट्रेड कर सकते थे। इस वाली candle का वॉल्यूम हाई था तो हम इस पे ट्रेड कर सकते थे। इसका भी वॉल्यूम हाई था तो हम इस पे ट्रेड कर सकते थे। बट अब हमें वॉल्यूम भी हाई दिखाई दे और ट्रेंड भी दिखाई दे, बट भी, बट फिर भी हमें ट्रेड करने से रुकना है। यहां पे हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन को लिया और हमने पीछे मुड़ के देखा कि कहां एसएनआर लेवल है, तो हमें पीछे देखने को मिला कि यहां पे एक एसएनआर लेवल है, यहां पे एक एसएनआर लेवल है, क्योंकि market ने यहां पे एक डाउन ट्रेंड में दूसरी कैंडल्स का कलर देखने के लिए मिला है, तो यहां पे एक एसएनआर लेवल है। तो यहां पे हमें अगर ये वॉल्यूम candle मिल भी जाती है, वॉल्यूम वाली candle यहाँ पे मिल भी जाती है ये वाली, तो हमें इसके बाद ट्रेड नहीं करना। बाकी हमें ये दोनों वॉल्यूम वाली candle दिखाई दी, हमने इन दोनों पे ट्रेड किया। हमें ये वॉल्यूम वाली candle दिखाई दी, हमने इन पे भी ट्रेड किया। लेकिन अगर ऊपर एसएनआर लेवल है तो हमें ट्रेड नहीं करना है। तो चलो ये हो गया हमारा थर्ड सीक्रेट Quotex का, जो कि अभी तक आपको नहीं पता था। अब हम बात करेंगे फोर्थ सीक्रेट के बारे में, जो कि आपके, आपको एकदम हिला के रखने वाला है। और वो फोर्थ सीक्रेट है थर्ड टच। और ये थर्ड टच आपको market में बहुत बार देखने के लिए मिलता है, बट आप गौर नहीं करते हो और आप जो है फेल हो जाते हो ट्रेड करने में। और सिर्फ और सिर्फ थर्ड टच पे ही ट्रेड करना है। आप ऐसे लेवल ड्रॉ कर लेते हो, मतलब हॉरिजॉन्टल लाइन लगा लेते हो, ट्रेंड लाइन लगा लेते हो, लेकिन आपको पता ही नहीं है कि भाई ट्रेड कहां करना है। तो अभी मैं बताऊंगा आपको कि अब आपको ट्रेड कहां करना है। ओके, लाइक, अ, मैं तो देखिए यहां पे, अ, आपको लाइव दिखा रहा हूं सब कुछ, कुछ भी स्क्रिप्टेड नहीं है। तो मुझे जैसा जैसा एग्जाम्पल मिलता जाएगा वैसा वैसा एग्जाम्पल मैं आपको बताता जाऊंगा। मुझे अभी तुरंत यहां पे ये एग्जाम्पल दिखा तो मैं आपको यही क्लियर कर देता हूं, लाइक ये वाला। ओके, यहां पे आप कुछ इस तरीके से ट्रेंड लाइन ले लेंगे। ओके, ट्रेंड लाइन ले लेंगे। अब आप देखिए market का पहला बाउंस बैक यहां से हुआ था, सेकंड बाउंस बैक यहां से हुआ था। अब हमें थर्ड बाउंस बैक का वेट करना है। market थर्ड टाइम जब भी टच करेगा हमें डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड कर देनी है। ठीक है, हमें डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड कर देनी है। लेकिन याद रहे अब हमें फोर्थ टच कहीं भी हो हमें उससे मतलब ही नहीं है, क्योंकि आप देख पाओगे यहां पे फोर्थ टच को क्रॉस करते हुए market निकल गई है। अब हमें फोर्थ टच से मतलब नहीं है, हमें सिर्फ और सिर्फ थर्ड टच पे ट्रेड करना था, जो कि हम कर चुके हैं। ओके, तो यहां पे आप थर्ड टच पे ट्रेड कर सकते थे। और भी आपको काफी सारे एग्जांपल्स ऐसे बता दूंगा मैं थर्ड टच वाले, जिनको देखने के बाद आप शॉक हो जाओगे कि भाई ये तो बहुत आसान चीज है, मुझे अभी तक पता क्यों नहीं थी। ओके, एक और एग्जांपल दे देता हूं, फिर हम बढ़ेंगे अपने जो है फिफ्थ सीक्रेट की सीक्रेट की तरफ कि वो फिफ्थ सीक्रेट कौन सा है। और वो सीक्रेट एक ऐसा सीक्रेट है जो कि आपको एकदम प्रॉफिटेबल बना के रख देगा, आपको सिखा देगा कि आपको Quotex में ट्रेड करना भी है या नहीं करना है, कहां करना है कहां नहीं करना है। देखिए एक और एग्जांपल हमें देखने के लिए मिला, जैसे कि यहां पे आ, हम ट्रेंड लाइन ही नहीं, फोर्थ सीक्रेट के लिए जो मेरा फोर्थ सीक्रेट था थर्ड टच वाला, उसके लिए ट्रेंड लाइन नहीं, हम हॉरिजॉन्टल लाइन का भी जो है यूज कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट टच यहां हुआ, सेकंड टच यहां हुआ और थर्ड टच यहां हुआ, तो हम यहां इस थर्ड टच पे हम डाउन डायरेक्शन के लिए ट्रेड कर सकते थे। ऐसे ही अगर नीचे भी टच होते हैं, फर्स्ट टच सेकंड टच, मान लीजिए थर्ड टच यहां पे होता तो हम जो है कॉल डायरेक्शन के लिए, यानी कि ग्रीन candle पे ट्रेड कर सकते थे यहाँ पे, ठीक है। तो कैसा लगा आपको हमारा फोर्थ सीक्रेट? आई होप आपको मेरा फोर्थ सीक्रेट पसंद आया होगा, जो कि Quotex के अंदर 100% वर्क करता है। अभी तक के जो मैंने चारों सीक्रेट्स बताए वो Quotex के अंदर 110% वर्क करते ही करते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ सीक्रेट की तरफ, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है और इतना ज्यादा यूजफुल होने वाला है कि आप इस सीक्रेट को जानने के बाद शॉक होने वाले हो कि भाई अभी तक मैं ये गलती क्यों कर रहा था market में। आप देख पा रहे होंगे। चलिए फिफ्थ सीक्रेट की बात करें तो आप देख पा रहे होंगे कि यहां पे आपको सारे के सारे पेयर्स जो हैं ओटीसी के दिखाई दे रहे हैं और कुछ ही पेयर्स यहां पे जो है आपको रियल market के दिखाई दे रहे हैं जिनके आगे ओटीसी नहीं है। देखिए यूरो जीबीपी इसके आगे ओटीसी नहीं है, सीएडी जेपीवाई इसके आगे ओटीसी नहीं है, यूरो जेपीवाई इसके आगे ओटीसी नहीं है। हमें सिर्फ तीन पेयर दिखाई दे रहे हैं जिनके आगे ओटीसी नहीं है, बाकी सारे पेयर्स ओटीसी दिखाई दे रहे हैं। तो ये एक ऐसा सीक्रेट है जो ब्रोकर आपके साथ खेलता है, Quotex आपके साथ खेलता है, या आईक्यू ऑप्शन आपके साथ खेलता है, या बिनोमो आपके साथ खेलता है, कोई भी ब्रोकर हो, ये सारे के सारे ब्रोकर्स आपके साथ ये गेम खेलते हैं। आपको रियल market के थोड़े से थोड़े पेयर्स दिखाई जाते हैं और उनकी परसेंटेज भी कम होती है as compare to OTC pairs. Okay, OTC pairs की परसेंटेज ज्यादा है, इनकी परसेंटेज कम है, बट हमें सिर्फ और सिर्फ इन्हीं तीन पेयर्स पे ट्रेड करना है। अभी फिलहाल हमें इन्हीं तीन पेयर्स पे ट्रेड करना है, क्योंकि यहां पे ब्रोकर चाहता है आप रियल market में ट्रेड नहीं करो, आप उस प्राइस एक्शन पे ट्रेड ना करो जो प्राइस एक्शन रियल में market में वर्क करता है। आ, ब्रोकर चाहता है कि आप उसके प्राइस एक्शन पे ट्रेड करो, इसलिए आपको इतने सारे पेयर्स यहां पे ऊपर दिखाई दे रहे हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप सिर्फ और सिर्फ इन तीन पेयर्स पे ट्रेड कीजिए। अभी फिलहाल की बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि आप हमेशा यूरो जीबीपी और सीएडी जेपीवाई और यूरो जेपीवाई को ढूंढते फिर रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपको जो रियल market के पेयर्स अगर कम दिखाई देते हैं तो आपको उन्हीं कम पेयर्स पे ट्रेड करना है, ना कि इन वाले Otc market के पेयर्स पे। सो आई होप गाइस आपको हर एक पॉइंट अच्छे से समझ में आया होगा, और जिन्होंने वीडियो को स्किप करके देखा है भाई उनकी तो लंका लगने वाली है, उनको कुछ समझ में नहीं आने वाला है, वो अपना लॉस ही करने वाले हैं, क्योंकि जो आदमी एक वीडियो को देखने के लिए 10 मिनट का टाइम नहीं दे सकता है वो जो है अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए ट्रेडिंग कैसे ही सीखेगा और अच्छे से ट्रेड कैसे करेगा। सो आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक जरूर करना और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना, ताकि मुझे लगे कि हाँ भाई जो मैंने सिखाया वो आपको पसंद आया हो। बाकी आप मेरी ट्रेड्स को कॉपी करना चाहो तो Telegram का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पे मैं लाइव ट्रेड करवाता हूं, तो आप मेरी ट्रेड्स को भी कॉपी कर सकते हो, मेरे साथ मेरे साथ ट्रेड कर सकते हो। तो वो भी मैं आपको बता दूंगा कि किस तरीके से आप मेरी ट्रेड्स को कॉपी कर सकते हो। सॉरी बता दूंगा क्या, आप Telegram पे आके मेरी ट्रेड्स को कॉपी कर सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Telegram भी जरूर से जरूर ज्वाइन करना मेरे साथ ट्रेड करने के लिए। आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही और वैल्यूएबल वीडियोस देखने के लिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।